नमस्कार, मैं प्रिया। आज अठारह मई खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बी पी एस सी की छियासठवीं मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा हुई स्थगित। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने गांव के डॉक्टरों से मांगी मदद। अब होम आइसोलेटेड मरीज को मिलेगी आपकी सुविधा। बिहार में पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल बढ़ाने को लेकर नहीं बनी एक राय। इकतीस मई तक केवल चार घंटे ही होगा बैंकों का काम। अब चले बढ़ते हैं बिहार की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बी पी एस सी की छियासठवीं मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा हुई स्थगित। बी पी एस सी की छियासठवीं मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा को कोविड उन्नीस के बढ़ते मामलों को देखते हुए स्थगित कर दिया गया है। बी पी एस सी के परीक्षा नियंत्रण अमरेंद्र कुमार ने भास्कर को बताया कि छियासठवीं मुख्य परीक्षा चार, पांच और आठ जून को संभावित थी। कोविड उन्नीस संक्रमण के कारण उक्त तारीख को आयोजित होने वाली परीक्षा स्थगित कर दी गई है। उन्होंने बताया कि अभी कोरोना की स्थिति को देखते हुए अगली तारीख की घोषणा नहीं की जा रही है, जिसके बाद अब यह परीक्षा बाद में ही आयोजित की जाएगी। हालांकि इस दौरान अभ्यर्थियों को अपनी तैयारियों के लिए ज्यादा मौका मिल गया है। बिहार में कमजोर हो रहा है कोरोना। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर पाँच हजार नौ सौ बीस मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या उनहत्तर हजार छह सौ संतानवे पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में एक सौ छह, Arwal में अड़तालीस, औरंगाबाद में एक सौ उनहत्तर, बांका में बाईस, बेगूसराय में दो सौ चौदह, भागलपुर में एक सौ पैंसठ, muzaffarpur में तैंतीस, बक्सर में तिरपन, दरभंगा में एक सौ छह, east Champaran में एक सौ इक्यानवे, गया में दो सौ नवासी, गोपालगंज में एक सौ चौहत्तर, jamui में उनतीस, jehanabad में चौंतीस, kaimur में आठ, katihar में एक सौ तिरपन, khagaria में सतासी, kishanganj में छियानवे, लखीसराय में तीस, madhubani में एक सौ दस, madhepura में एक सौ दस, madhubani में दो सौ छब्बीस, munger में छियासठ, muzaffarpur में दो सौ तीन, nalanda में दो सौ छब्बीस, nawada में उनचालीस, patna में ग्यारह सौ नवासी, purnea में एक सौ इकसठ, rohtas में सैंतालीस, saharsa में एक सौ तैंतीस, samastipur में दो सौ अस्सी, saran में एक सौ चौबीस, shiekhpura में संतावन, sheohar में बारह, sitamarhi में अंठावन, siwan में एक सौ छत्तीस, supaul में दो सौ, vaishali में तीन सौ इकहत्तर, West Champaran में दो सौ अट्ठाईस मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही सैंतालीस ऐसे मामले सामने आए हैं जो दूसरे राज्यों के हैं, लेकिन इनके सैंपल बिहार के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। वहीं बिहार में बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर ग्यारह हजार दो सौ सोलह मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं, जिसके बाद ठीक होने वाले मरीजों की संख्या पांच लाख चौरासी हजार दो सौ तीन पर पहुंच गई है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने गांव वाले डॉक्टरों की मांगी मदद। कोविड उन्नीस के लगातार बढ़ रहे मामलों के बीच मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने गांव वाले डॉक्टरों की मदद मांगी है, जिसके तहत मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने कहा कि जो लोग गांव में मेडिकल का काम करते हैं उनको इस्तेमाल में लाया जाए। सी एम ने कहा इसके लिए वो पहले भी ट्रेनिंग की बात कर चुके हैं, जो किसी कारणवश नहीं हो पाया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, मुख्यमंत्री Nitish Kumar बिहार में कोविड उन्नीस के बढ़ रहे मामलों से वाकिफ है। यही कारण है कि बिहार कोविड उन्नीस का मुकाबला करने के लिए गाँव के डॉक्टर से मदद मांगी गई है। इकतीस इकतीस मई तक केवल चार घंटे ही होगा बैंकों में काम। कोरोना के लगातार बढ़ रहे मामलों के बीच बैंक में हो रहे कामकाज को लेकर नया गाइडलाइन जारी कर दिया गया है, जिसके तहत बैंकों में अब इकतीस मई तक अपराह्न दो बजे तक ही कामकाज होगा। स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी ने लॉकडाउन के पहले चरण में जारी नोटिफिकेशन के अनुसार पंद्रह मई तक ग्राहकों के लिए बैंकिंग कार्यकाल पूर्वाह्न दस बजे से अपराह्न दो बजे तक कर दिया गया था। All India bank officers association का कहना है कि बिहार में कोरोना वायरस के प्रसार को देखते हुए सतर्कता और एहतियात जरूरी है। इसी के मद्देनजर ये फैसले लिए गए हैं। बिहार में भाजपा विधायकों के भारी विरोध के बाद चैनल निर्माण का रुका काम। गंडक नदी पर कराए जा रहे चैनल निर्माण के काम को भाजपा विधायकों के विरोध को देखते हुए बंद करवा दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार चैनल बनाने का काम योगी सरकार की तरफ से किया जा रहा था, जिस काम को रुकवाने के लिए भाजपा विधायक को इस्तीफे की धमकी देनी पड़ी। पर्यटन मंत्री को पत्र लिखना पड़ा। इसके बाद भी जल संसाधन मंत्री को अखबार के माध्यम से जानकारी हासिल हुई, जिसके बाद जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने काम रोके जाने संबंधी जानकारी को साझा किया। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि अखबार से खबर मिली कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पश्चिम चंपारण के ठकराहा प्रखंड के हरपुर पंचायत में गंडक नदी के चैनल का निर्माण कराया जा रहा है। जानकारी मिलते ही सी एम Nitish Kumar ने तुरंत स्थल निरीक्षण कर रिपोर्ट मांगी। रिपोर्ट देखने के बाद ही चैनल के काम को रुकवा दिया गया। बिहार के बोधगया जिले में जल्द ही दिखेगा साइंस सेंटर। बिहार के बोधगया जिले में जल्द ही साइंस सेंटर बनकर तैयार हो जाएगा। भगवान बुद्ध की ज्ञानस्थली बोधगया में देश विदेश से आने वाले श्रद्धालुओं के लिए यहां मौजूद महाबोधि मंदिर अन्य मंदिरों के साथ ही विज्ञान में दिलचस्पी रखने वाले लोगों के लिए बिहार सरकार की तरफ से यह तोहफा बनकर तैयार होने वाला है, जिसके तहत ही सब जोनल साइंस सेंटर की बिल्डिंग पंचानवे प्रतिशत बनकर तैयार हो चुकी है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, साइंस सेंटर की कुल लागत दस करोड़ है, जिसमें से चार करोड़ रुपए बिल्डिंग बनाने में खर्च होंगे। इसके अलावा बिल्डिंग के बाहर साइंटिफिक पार्क और विज्ञान से जुड़ी कलाकृतियों को लगाया जाना है। बिहार में अब जून से ही पटरी पर आ सकती है पढ़ाई। बिहार में पढ़ाई जून महीने से ही सुचारू रूप से चलने की बात कही गई है। पटना विश्वविद्यालय समेत राज्य के सभी अन्य विश्वविद्यालयों को अब लग रहा है कि जून में वो अकेडमिक प्रक्रिया को कुछ रफ्तार दे पाएंगे। हालांकि इकतीस मई को गर्मी छुट्टी भी समाप्त हो जाएगी और इस प्रकार जून का पूरा समय विश्वविद्यालयों को अपना सत्र ठीक करने में लग जाएगा। राजभवन के द्वारा लिया गया यह निर्णय काफी कारगर हुआ है और अब जून में एकेडमिक को ठीक करने के लिए विश्वविद्यालयों और कॉलेजों को पूरा समय मिलेगा। अब होम आइसोलेट मरीज को मिलेगी ऐप की सुविधा। बिहार में कोविड उन्नीस से प्रभावित होम आइसोलेशन में रह रहे मरीजों के लिए सरकार ने बीते दिन एक नया एप्लीकेशन जारी किया है, जिसके तहत मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने हिट कोविड मोबाइल ऐप को बीते दिन लॉन्च किया है, जिससे कि राज्य में वैसे कोरोना पॉजिटिव मरीज जो होम आइसोलेटेड है उन्हें चिन्हित कर ट्रैक एवं उचित देखरेख प्रदान करने के उद्देश्य से विकसित किया गया है। इस मौके पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने कहा कि इस ऐप के माध्यम से वो अपने संबंधित क्षेत्र में कोविड नाइन्टीन से प्रभावित रोगी जो होम आइसोलेटेड है उनकी तत्कालिक सूचना क्षेत्रीय अस्पताल या निर्धारित स्वास्थ्य देखभाल सेवा निकाय को प्रदान करेगा।
बिहार में पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल बढ़ाने को लेकर नहीं बनी एक राय। कोविड उन्नीस के कारण बिहार में समय से पंचायत चुनाव नहीं हो पाएंगे। वैकल्पिक व्यवस्था को लेकर सत्ता और विपक्ष के बीच में एक राय बनती भी नहीं दिखाई दे रही है। विपक्षी पार्टियां एक तरफ ये कह रही है कि पंद्रह जून के बाद ही पंचायतों के संचालन की जिम्मेदारी मौजूदा निर्वाचित प्रतिनिधियों को दी जानी चाहिए। वहीं सरकार का ये कहना है कि सरकार बेहतर निर्णय ले सकती है। भाजपा मौजूदा जनप्रतिनिधियों का कार्यकाल बढ़ाने के पक्ष में नहीं है। पार्टी के मुख्य प्रवक्ता राजीव रंजन प्रसाद ने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि निर्वाचित प्रतिनिधियों को पूरा करने का मौका मिला है, उन्होंने अपना काम पूरा कर लिया है, अगर कुछ बच गया है तो उसे सरकार अपने स्तर से पूरा कर लेगी। वहीं जदयू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा ने कहा कि सरकार उचित निर्णय लेने में सामर्थ्य है। patna हाईकोर्ट ने गंगा नदी में मिले शवों पर की सुनवाई। patna हाईकोर्ट ने बीते दिन बक्सर के चौसा में गंगा नदी में मिले शवों को लेकर सुनवाई की है, जिसके तहत ही हाईकोर्ट ने राज्य के चीफ सेक्रेटरी और डिविजनल कमिश्नर को दोबारा से हल्फनामा दायर करने को कहा। चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने इसके द्वारा दायर हल्फनामे में विरोधाभास पाया है। मिली जानकारी के अनुसार कोर्ट में दायर हल्फनामे में चीफ सेक्रेटरी और डिविजनल कमिश्नर की तरफ से बक्सर में गंगा नदी में मिले शवों के आंकड़े मैच नहीं कर रहे थे। इसी को लेकर कोर्ट ने दोबारा हल्फनामा दायर करने का आदेश दिया है। इसके साथ ही patna हाईकोर्ट का आदेश जारी करते हुए साल दो हज़ार इक्कीस में कितने लोगों की जान गई, इस बात का ब्यौरा भी मांगा है। बिहार सरकार गन्ने से ऑक्सीजन निकालने की कर रही है तैयारी। बिहार सरकार ने अब इथेनॉल बनवाने वाली गन्ना मिलों से अब ऑक्सीजन आपूर्ति की तैयारी कर रही है। उद्योग विभाग से मिली जानकारी के अनुसार महाराष्ट्र में इस तकनीक पर काम शुरू हुआ है कि इथेनॉल बना रही चीनी मिलें कुछ निवेश करने के बाद मोलेसिस से इथेनॉल बनाने के क्रम में ऑक्सीजन तैयार कर रही है। वहीं बिहार की बात करें तो बिहार में दस कंपनियां द्वारा गन्ना में इथेनॉल बनाया जा रहा है। बिहार में दस गन्ना मिलें इस तरह की है जिनके द्वारा मोलेसिस से इथेनॉल तैयार किया जाता है। इस कंपनियों द्वारा अगर न्यूनतम एक करोड़ रुपए भी निवेश किया जाता है तो उनके द्वारा ऑक्सीजन उत्पादन शुरू किया जाना संभव हो सकेगा। चक्रवाती तूफान तौकते का बिहार में भी दिखेगा असर। अरब सागर में चक्रवाती तूफान तौकते का असर दिखने को मिल रहा है। हालांकि मौसम वैज्ञानिकों की माने तो अब इसका असर बिहार में भी देखने को मिल सकता है, जिसके तहत अठारह से बीस मई को राज्य के कई जिला में मौसम में बदलाव के साथ तेज हवा और तापमान में गिरावट की संभावना है। बताया जा रहा है कि तौकते के कमजोर हो जाने से बादलों का उत्तर प्रदेश और बिहार की तरफ आने की संभावना है। इस बीच बिहार में गर्मी से परेशानी जारी है। सोमवार की बात करें तो बिहार में धूप छांव के बीच गर्मी बनी रही। बिहार सरकार ने सभी जिलाधिकारियों के नाम जारी किया पत्र। बीते दिन बिहार सरकार ने बिहार के सभी जिलाधिकारियों के नाम पर पत्र जारी किया है। जारी किए गए पत्र में बिहार सरकार ने शिक्षक अभ्यर्थियों के कागजात को नियोजन समिति के अध्यक्ष, जो मुखिया प्रमुख और जिला परिषद अध्यक्ष होते हैं, उनसे लेने का आदेश दिया है। इसके साथ ही बिहार में ग्राम पंचायत, पंचायत समिति एवं जिला परिषद के सदस्यों का कार्यकाल पंद्रह जून दो हजार इक्कीस को समाप्त हो रहा है। ऐसे में शिक्षा विभाग ने सभी जिलों के डी एम को यह आदेश दिया है कि जुलाई अगस्त दो हजार उन्नीस में शिक्षकों के रिक्त पदों के विरुद्ध नियुक्ति की जो कार्रवाई प्रारंभ हुई थी वो कागजात जनप्रतिनिधियों से वापस ले।
अब भारत के कोविड मरीज जल्द होंगे recover. Two G two D G दवा के तौर पर भारत को कोरोना से लड़ने के लिए एक और हथियार मिल गया है। डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने डी आर डी ओ की तरफ से तैयार की गई कोरोना वैक्सीन टू डी जी को हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन को सौंप दिया है। इस वैक्सीन के जरिए कोरोना से रिकवरी का टाइम कम होगा। इसके अलावा ऑक्सीजन पर निर्भरता भी कम होगी, जिसके बाद इस दवा एम्स के निदेशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया को भी सौंप दिया गया है। वहीं दवा को रिलीज किए जाने के मौके पर स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने कहा कि डी आर डी ओ के सहयोग और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की लीडरशिप में इस वैक्सीन को तैयार किया गया है। न्यूज एजेंसी ए एन आई के मुताबिक यह वैक्सीन अगले सप्ताह से भारत में भी मिलने लगेगी। पहले बैच के तहत इस वैक्सीन की दस हजार डोज उपलब्ध कराई जाएगी। शिक्षा विभाग ने केंद्र सरकार से डिजिटल शिक्षा के लिए राशि का प्रावधान करने की मांग। कोविड उन्नीस के माहौल में छात्रों की पढ़ाई बर्बाद ना हो, इसको ध्यान में रखते हुए शिक्षा विभाग की तरफ से ई लाइब्रेरी की शुरुआत की गई थी। हालांकि इस ई लाइब्रेरी की सुविधा हर एक छात्र को नहीं मिल पा रही है। यही कारण है कि शिक्षा विभाग ने अब केंद्र सरकार से डिजिटल शिक्षा के लिए राशि का प्रावधान करने की मांग की है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने केंद्र सरकार से बच्चों के लिए ऑनलाइन पढ़ाई के लिए उपयुक्त डिजिटल डिवाइस देने के लिए समग्र शिक्षा अभियान में प्रावधान करने का अनुरोध किया है, ताकि बच्चों को डिजिटल डिवाइस मिल सके। हालांकि वर्तमान समय की बात करें तो सरकारी स्कूल के बच्चों की कक्षाएं दूरदर्शन बिहार और ऑनलाइन ऐप ई लॉट्स के जरिए हो रही है। कोविड उन्नीस के बीच ब्लैक फंगस का बिहार में बढ़ा कहर। कोविड उन्नीस के माहौल में बिहार में ब्लैक फंगस ने अपना दायरा बढ़ाना शुरू कर दिया है। अकेले patna में P M C H, I G I M S, AIIMS के साथ निजी अस्पताल को मिलाकर पचास से ज्यादा मरीज इस बीमारी से ग्रसित होकर भर्ती हुए हैं। कोविड के साथ डायबिटीज के मरीज के लिए यह जानलेवा साबित हो रहा है। आई जी I am S में बीस, एम्स में लगभग सोलह, पी एम सी एच में सात के अलावा रूबन पालस और बिग हॉस्पिटल में भी इस बीमारी से संक्रमित कई मरीज भर्ती हैं। तीस मई तक बिहार को मिलेगी दो लाख रेमडेसिविर इंजेक्शन। बिहार समेत पूरे देश में कोविड उन्नीस के बढ़ रहे मामलों को ध्यान में रखते हुए रेमडेसिविर इंजेक्शन के उत्पादन को लगातार बढ़ाया जा रहा है। इस बीच बिहार में भी इस इंजेक्शन की उपलब्धता को तेजी से पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। इसी क्रम में तीस मई तक बिहार को लगभग दो लाख रेमडेसिविर इंजेक्शन देने की बात कही गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री सोमवार को कोविड उन्नीस को लेकर गठित मंत्रिमंडल समूह की बैठक में patna से वर्चुअल माध्यम से सम्मिलित होने के दौरान उन्होंने इस बात की जानकारी दी। उन्होंने अधिकारियों से बिहार की स्थिति, ऑक्सीजन, दवाइयां, इंजेक्शन एवं चिकित्सकीय उपकरणों आदि की जानकारी प्राप्त की। बैठक में कोरोना की मौजूदा स्थिति पर चर्चा की गई। विधायकों को मिलने वाली निधि में इस बार कोरोना उन्मूलन कोष के लिए की जाने वाली कटौती को लेकर तेजस्वी यादव ने घेरा। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव एक भी मौका सरकार पर निशाना साधने का नहीं छोड़ते। इसी क्रम में बीते दिन तेजस्वी यादव ने एक बार फिर से नीतीश सरकार पर हमला बोला है, जिसके तहत उन्होंने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि नीतीश सरकार ने विधायकों की विधायक निधि छीनकर हाथ पांव काट दिए हैं। निष्क्रिय और असक्षम सरकार स्वास्थ्य विभाग का बजट तक खर्च नहीं कर पा रही है। अब ऊपर से सी एम विधायकों की राशि दबाकर बैठ गए हैं, उसे भी भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ाने की साजिश है। विधायक अपने क्षेत्र की जनता को क्या जवाब देंगे? मंत्री अशोक चौधरी ने विपक्ष को लिया आड़े हाथ। बिहार में कोविड उन्नीस व्यवस्था को लेकर विपक्ष की तरफ से सर्वदलीय बैठक बुलाई गई थी, जिसके बाद अब बिहार में राजनीति नए सिरे से शुरू हो गई है। इसी क्रम में मंत्री अशोक चौधरी ने भी विपक्ष को इसी मुद्दे को लेकर आड़े हाथों लिया है, जिसके तहत उन्होंने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि विपक्ष को समझाना चाहिए कि अभी महामारी का काल है, ऐसे में राजनीति नहीं बल्कि काम करने की जरूरत है। महामारी के बाद राजनीति के लिए पर्याप्त समय है। राज्यपाल द्वारा कोरोना महामारी को लेकर सर्वदलीय बैठक में विपक्ष के किसी नेता ने लॉकडाउन की बात नहीं की थी। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने अपनी सूझबूझ से लॉकडाउन लागू किया, इसके परिणाम भी अब दिखने लगे हैं। बिहार के हॉस्पिटल व्यवस्था पर कांग्रेस नेता प्रेमचंद्र मिश्रा ने उठाए सवाल। बिहार में कोविड उन्नीस के मामलों में जब से बढ़ोतरी हुई है तब से हॉस्पिटल की व्यवस्था को लेकर सरकार को काफी खरी खोटी सुनाई गई है। वहीं विपक्ष लगातार बिहार के अस्पतालों की व्यवस्था पर सवाल उठाता है। इसी क्रम में कांग्रेस नेता प्रेमचंद्र मिश्रा ने भी बीते दिन अस्पतालों की व्यवस्था को लेकर सवाल उठाया है। इसके तहत उन्होंने कहा कि यह स्थापित सत्य है कि कोरोना मामले से निपटने में जदयू भाजपा की सरकार पूरी तरह से असफल रही है। सरकार लोगों के बेहतर इलाज की सुविधा और टीकाकरण की पर्याप्त उपलब्धता कराने में असफल रही है। इसके साथ ही ई टी वी भारत से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि अस्पतालों की कुव्यवस्था जग जाहिर है। बिहार के हॉस्पिटल में अगर आप जाते हैं तो मान के चलिए कि आप जीवित नहीं लौटेंगे। व्यवस्था वही है, क्योंकि आपने इतने दिनों तक सत्ता में रहने के बाद भी खाली पदों को नहीं भरा। क्यों अस्पताल में हजारों की संख्या में वैकेंसी अभी भी मौजूद है। सी ए चीफ ने ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी को सुरक्षित लौटने पर बी सी सी आई का किया धन्यवाद। I P L के सभी मैचों को स्थगित कर दिया गया है, जिसके बाद से ही ऑस्ट्रेलिया समेत विभिन्न देशों के खिलाड़ियों को स्वदेश वापसी की चिंता सता रही थी। हालांकि अब सभी खिलाड़ियों को बी सी सी आई ने अपने अपने देश भेज दिया है। इसी क्रम में ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों के सुरक्षित स्वदेश लौटने पर सी ए चीफ ने बी सी सी आई का धन्यवाद व्यक्त किया है। ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी के सुरक्षित देश पहुंचने के बाद सिडनी मॉर्निंग हेराल्ड ने हॉकले में हवाला देते हुए कहा है कि हम खुश हैं, हम उनके जल्दी और सुरक्षित रूप से घर आने के लिए बी सी सी आई को दिल से शुक्रिया कहते हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से महत्वपूर्ण मानी जाती है। उन्नीस सौ बारह में पहली भारतीय feature length film Shri Pundalik release हुई थी। उन्नीस सौ चौहत्तर में राजस्थान के पोखरण में अपने पहले भूमिगत परमाणु बम परीक्षण के साथ भारत परमाणु शक्ति संपन्न देश बना था। इस परीक्षण को स्माइलिंग बुद्धा का नाम दिया गया था। दो हज़ार आठ में पार्श्व गायक नितिन मुकेश को मध्य प्रदेश सरकार ने राष्ट्रीय लता मंगेशकर अलंकरण से सम्मानित किया। उन्नीस सौ तैंतीस में भारत के बारहवें प्रधानमंत्री बने एच डी देवेगौड़ा का जन्म हुआ। दो हज़ार सत्रह में हिंदी फिल्मों की अभिनेत्री रीमा लागू ने दुनिया को अलविदा कहा। आज ही के दिन को भारत में पोखरण परमाणु विस्फोट दिवस और संग्रहालय दिवस के रूप में मनाया जाता है। जीमेल एप्लीकेशन में आया चैट फीचर। व्हाट्सएप पर टेलीग्राम के बाद अब जीमेल एप्लीकेशन भी अपने यूजर के लिए नया फीचर लेकर आया है, जिसके तहत जीमेल ऐप पर अब यूजर को चैट की व्यवस्था मिलेगी, जिसके तहत जीमेल में आप गूगल चैट ऐप को इंटीग्रेट कर सकते हैं। अब जीमेल में ही आपको मेल, मीट और रूम्स देखने को मिल जाएंगे। इन सभी को अब आई ओ एस और एंड्रॉइड जीमेल ऐप का पार्ट बना दिया गया है। अब इस फीचर को पर्सनल अकाउंट के जरिए भी जारी किया जा रहा है। इसका मतलब है कि आईफोन और आईपैड पर उपलब्ध जीमेल ऐप के बॉटम में चार टैब मिलेंगे। इस फंक्शन के जारी होने के बाद से ये माना जा रहा है कि गूगल जल्द अपने हैंगआउट्स ऐप को हटा देगा।
अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव सत्रह मई को बाईस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम पैंतालीस हजार तीन सौ तीस रुपए था। वहीं चौबीस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम छियालीस हजार तीन सौ तीस रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो बहत्तर हजार रुपए था। इसके साथ ही राजधानी patna में पेट्रोल की कीमत चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर, वहीं डीजल अट्ठासी दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर था। खान एवं भूतत्व मंत्री ने किया स्वास्थ्य केंद्रों का निरीक्षण। कोविड उन्नीस के बढ़ रहे मामलों के बीच खान एवं भूतत्व मंत्री ने स्वास्थ्य केंद्रों का निरीक्षण बीते दिन किया, जिसके तहत जनक राम ने जिले के विभिन्न स्वास्थ्य केंद्रों और सदर अस्पतालों का हालचाल जानने खुद व्यक्तिगत तौर पर बीते दिन पहुंचे। इस दौरान उन्होंने स्वास्थ्य कर्मियों और अधिकारियों के साथ बैठक कर कई दिशा निर्देश दिए। साथ ही उन्होंने कहा कि देश में कोरोना हारेगा और हम जीतेंगे। इस निरीक्षण के दौरान मंत्री को बताया गया कि कोरोना संक्रमण के इस दौर में स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जिले में बेहतर काम किया जा रहा है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है अलका कुमारी, आलोक कुमार, कुमार अभयानंद, अभय सिंह, आदर्श कुमार, दीपक कुमार, शंकर मुखिया, धर्मेंद्र कुमार, सोनू सिंह, रीना पासवान, बबलू प्रसाद, ब्यूटी वीडियो। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम इनके नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार पंचायत चुनाव के स्थगित होने के बाद पंचायत प्रतिनिधियों के कार्यकाल को विस्तार कर देना चाहिए या सरकारी हाथ में पंचायतों की जिम्मेदारी दे देनी चाहिए? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।